दोस्तों अपने Realme 10 Pro Plus 5G की बहुत सारे वीडियोस देख लिए होंगे क्योंकि ये Curve Screen के साथ आने वाला है और इसी के साथ एक Realme 10 Pro 5G भी लांच होने वाला है जिसका प्राइज इसे थोड़ा कम रहेगा But in this video I am gonna tell you that why you should not buy this smartphone And this price क्या होने वाला है और सारे features क्या होने वाला है सारे चीजे डिटेल्स में बात करेंगे और एंड में आपको ये भी बताऊंगा कि क्यों ये smartphone आपको नहीं खड़ना चाहिए Let's get started So first we will talk about the specification and features of this smartphone So यहां आपको मिलने वाला है 6.72 इंच की Full HD Plus IPS LCD display with 120Hz refresh rate Which is not very impressive in this price range मुझे लगता है कि इतना अच्छा है इस price range में खास करेंगे बाकि इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 695 का processor देखने को मिल जाता है Design बहुत अच्छा है इस smartphone का पीछे आपको signing back देखने को मिल जाता है और boxy design है Dual Studio speaker भी देखने को मिल जाएगा IR blaster भी दिया गया है smartphone में और 5000 mAh की battery with 33W fast charger भी दिया गया है जो कि ठीक है बहुत जादा अच्छा या बहुत जादा impressive नहीं कहा जा सकता है बढ़ हाँ इस price range के हिसाब से ठीक है 108MP का primary sensor दिया गया है और 2MP का depth sensor दिया गया है unfortunately यहाँ पर आपको कोई भी ultra wide lens देखने को नहीं मिलता है front में आपको 16MP का selfie camera दिया गया है और इसका जो rare camera है इससे आप 4K video record नहीं कर सकते है because of its processor Qualcomm Snapdragon 695 में वो capacity नहीं है कि आप इसके native camera application से 4K video record कर सके है so यह एक downgrading point लगा है मुझे और दूसरा लगा है कि इसमें आपको ultra wide lens देखने को नहीं मिलता है दूसरा जो सबसे major downgrading point लगा है मुझे इस smartphone का वो है इसका LCD capacitive touch display although it comes with 120Hz refresh rate but 20,000 के price में मुझे नहीं लगता है कि कोई इंसान LCD display के लिए smartphone घड़ देगा क्योंकि अभी आपको बहुत सारे smartphone देखने को मिल जाएंगे जो कि 50,000 से कम range के smartphone है और उसमें आपको AMOLED display देखने को मिलता है बाकि अगर pricing देखा जाए तो यह smartphone 18,000 में launch हुआ है चाइना में and of course इसका price जो है यहाँ आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा और जैसा rumor आ रहा है उसके इसाब से देखा है तो इसका price मुझे लगता है 20,000 के करीब-करीब देखने को मिलेगा मतलब 19,999 रुपेस या 18,999 रुपेस कम चांस है 19,000 में मिलने का लेकिन मुझे लगता है ज्यादा तर चांस है यह 20,000 में आपको देखने को मिले इसका base variant जो कि 6128GB के साथ आता है और मुझे लगता है कि यह 5-8 का सौधा है मतलब कि 20,000 रुपेया में आपको LCD डिस्प्लेई मिलेगा और बहतर कैमरा भी नहीं मिलेगा आप 4K वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं और Qualcomm Snapdragon 695 का chipset मुझे नहीं लगता है कि वर्थ इट है तो आप थोड़ास ज्यादा पैसा लगेंगे तो इससे आपको बहुत ज्यादा अच्छा experience देखने को मिलेगा इसके plus variant में यहां पर आपको dual stereo speakers भी दिया गया है और speaker का quality भी आपको ज्यादा अच्छा देखने को मिलेगा और इसमें आपको 67W का fast charger भी देखने को मिलता है और भी बहुत सारी चीजे देखने को मिल जाती है अगर आप details में जाना चाहते हैं इस smartphone के बारे में तो आपको card में link मिल जाएगा और यह से आप देख देखने इस smartphone को वारे में